गोलविघा गौ में परिवारिक विवाद को लेकर हुई गोलिवारी में एक व्यक्ति को लगी गोली जांच में जूटी पुलिस हाम आपको बता दे कि गुरुवार को हिलसा थानाच्यत के गोलविघा गौ में परिवारिक विवाद को लेकर गोलिवारी घटना हुआ जिसमे एक ब्यक्ति के दहना हाथ के कंधा में गोली लगी है जेखमी ब्यक्ति को इलाज के लिए हिलिसा अनमंडली अस्पताल में लाकर भरती कराया गया हिलिसा अनमंडली अस्पताल के चिकिस्थक के दोरा प्रात्मी के उपचार करने के वाद बेहतार इलाज के लिए पटना पीम सियंच रेफर कर दिया गया जैखमी ब्यक्ति की पाचान हिलसा थाना छेत के गौल विगा गौनिवासी गोपालिक परशाद के पुष्ट सुरेंद परशाद के रुप में किया गया सुत्रे के मुताविक परिवारिक विवाद हुआ है जहां सराब पीने को मना किया थे इसी का विवाद बढ़ते चला गया इस मामले को लेकर हिलसा थाना पुलिस हिलसान मंडले अस्पताल में पहुंची और इस मामले की जांच परताल करने में जुट गई गोली लगने की फिलहाल अधिकारिक पुष्टी नहीं की गई है जुट फिला रषा जर्षा हिए है लना चारा गूशे आगो बुड़ी तो बिना मर ले ना सून तो ही कि मार दो खिलो कर लादी ना सुन इस लिएए जोगाँ का विए में गोली निकल दित्टा थानेंता उना इसमाने